तो Hello dosto, हेलो हेलो, आप सब लोगों को फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम करने वाले hardcore जो 100 days का जो चैलेंज है वो हम कंप्लीट करने वाले हैं। इसमें हमको एक ही लाइफ मिलेगा और जो डिफ़िकल्टी है बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा और इसमें चीट्स भी हम यूज़ भी नहीं कर पाएंगे। तो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। इसमें हमको एक ही लाइफ मिलेगा, अगर हम गलती से भी मर गए, किसी भी तरीके से भी हम मर गए, हमारा जो वर्ल्ड है वो डिलीट हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाओ सब्सक्राइब कर दो और साथ में जो बेल आइकन है उसको ऑल नोटिफिकेशन प्रेस करके रखना, ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को तुरंत जो है नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो वर्ल्ड है वो जनरेट हो चुका है। तो जनरेट होते ही मैंने स्टार्ट कर दिया लकड़ी तोड़ना और मैं जल्दी से जल्दी स्टोन का जो टूल्स है वो बना लेता हूँ। तो अभी मैंने कुछ स्टोन का टूल्स भी बना लिया और कुछ स्टोन भी कलेक्ट कर लिया। तो अभी मेरे को जल्दी से जल्दी एक शीप ढूंढना पड़ेगा ताकि रात होगा, क्योंकि ये हार्ड मोड है तो इसमें बहुत ज़्यादा ज़ॉम्बी स्पॉन होंगे और उसका जो अटैक लेवल है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये hardcore है इसलिए हमको एक ही लाइफ मिलेगा। तो मेरे को जल्दी से जल्दी एक शीप ढूंढना पड़ेगा। तो कुछ शीप्स को मारने के बाद मैं फाइनली एक बेड बना लिया और मेरे पास रेड डे भी था तो मैं इसे रेड बेड में कन्वर्ट कर दिया। तो अभी जल्दी से जल्दी कुछ फूड जो है कलेक्ट कर लेते हैं। तो डे वन जो है एंड हो रहा है, तो मैं सनसेट का जो मज़ा है वो ले रहा था। तो डे वन जो हम सक्सेसफुली सर्वाइव कर चुके हैं। तो डे टू जो है स्टार्ट हो चुका है। तो मेरे को आयरन चाहिए थी ताकि मैं आयरन का आर्मर बना सकूं। तो मैं आयरन ढूंढने लग गया, लेकिन मेरे को थोड़ा सा फूड चाहिए थी तो मैं पिक्स को मारने लग गया। उसके बाद मैंने एक केव में घुसा और उसमें लगभग बहुत ही ज़्यादा मॉब्स थे, स्पाइडर था, स्केलेटन था और उसके बाद क्रीपर भी, दो क्रीपर थे। तो मैं डर गया। तो डरने के बाद मैं जल्दी से जल्दी भाग कर ऊपर आ गया ताकि मैं अपना जो हेल्थ है रिफिल कर सकूं, क्योंकि ये hardcore है, इसमें हमको एक ही लाइफ मिलता है। तो मैं डर कर फिर से अपना जो खाना पीना कर दिया और फिर से उस केव में गया। मैंने अपना जो हेल्थ है वो रिफ़िल किया और उसके बाद फिर से उस स्केलेटन को मारने के लिए चला गया और उसको स्केलेटन को भी मार दिया और उस क्रीपर को भी मैंने मार कर, दो क्रीपर थे और दोनों क्रीपर को मैंने मार दिया। एक ही हिट में वो मर गया, मेरे को भी समझ में नहीं आया वो एक ही हिट में कैसे मर गए। तो उसके बाद मैं कोल लेना स्टार्ट कर दिया था, लेकिन फिर भी उधर मॉब्स का कमी नहीं थी, बहुत सारा मॉब्स अभी भी आ रहे थे, काफ़ी बड़ा सा केव था। तो मैं उनके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और मैं जल्दी से जल्दी कोल जो कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। और उसके बाद फिर से वो मॉब्स, काफ़ी ज़्यादा मॉब्स आ रहे थे, तो मैं बाहर आ गया भागकर। तो उन मॉब्स को मारते मारते मेरे को खुद को ही आग लग गया, मेरा हेल्थ बहुत ही ज़्यादा कम था, लेकिन उसके बाद आग जो बुझ गया और उसके बाद मैंने उन मॉब्स को बहुत ही ज़्यादा पूटा। मैं फिर से उस केव में गया, लेकिन अभी भी उस मॉब्स का कमी नहीं थी, तो अभी भी बहुत सारे मॉब्स उधर थे और वो अचानक आपस में ही लड़ने लग गया था। तो उसके बाद और भी दो स्केलेटन आ गए और उस स्केलेटन को मैं मारा और मेरा हेल्थ देखा तो मेरे पास लगभग आधी हार्ट बची थी। तो मैं जल्दी से जल्दी ऊपर आ गया और अपना जो हेल्थ है वो रिफ़िल किया।
उसके बाद जितने भी मॉब्स है उन सारे को मैंने मारा और कोल कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। लेकिन अभी भी उधर मॉब्स का कमी नहीं थी, बहुत ज़्यादा मॉब्स थे, काफ़ी ज़्यादा बड़ा केव था, लेकिन कैसे भी कर कर उन सारे मॉब्स को मैंने मारा। उसके बाद मैंने आयरन कलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। तो डे टू का एंड होते होते मेरे पास पूरे के पूरे आयरन का आर्मर आ चुका है। और मैंने उस केव को एक्सप्लोर कर रहा था तो मेरे को एक्सोलॉट मिला, तो मैंने जल्दी से जल्दी एक बकेट बनाया और वाटर कलेक्ट किया और वाटर कलेक्ट करने के बाद मैंने उस एक्सोलॉट को कलेक्ट किया। तो हमारा जो अचीवमेंट है वो भी कंप्लीट हो चुका है। तो डे थ्री जो है स्टार्ट हो चुका है। अभी मेरे पास आयरन का टूल्स भी आ चुका है। तो मैं जल्दी से जल्दी एक विलेज को फाइंड करने के लिए निकल गया ताकि मैं उन लोगों से ट्रेड कर सकूं और डायमंड का आर्मर भी मैं उन लोगों से ही लेने के लिए प्लान कर रहा था। विलेज फाइंड करते करते मेरे को एक जंगल बायोम मिल चुका है, तो उधर से मैंने बैम्बू जो है कलेक्ट कर लिया था। तो बहुत ही ज़्यादा दूर भागने के बाद मेरे को फाइनली एक विलेज जो है मिल चुका था, लेकिन ये अबेंडेंट विलेज था। तो मैंने उधर देखा, उधर ज़ॉम्बीज़ थे, ज़ॉम्बी विलेजेस थे। तो मैं फिर से विलेज ढूंढने के लिए निकल गया। उसके बाद थोड़ा दूर भागने के बाद छठा दिन में मेरे को एक बैडलैंड्स मिल चुका था, जैसे कि आप देख सकते हो एक टेराकोटा ब्लॉक्स का बायोम है। लेकिन मेरे को दूर डेजर्ट टेम्पल मिल चुका था, तो मैं सबसे पहले डेजर्ट टेम्पल को लूटने के लिए निकल गया। तो उस डेजर्ट टेम्पल को मैंने लूटा, लेकिन उधर कुछ भी काम का सामान नहीं था, पूरे के पूरे एक नंबर का कबाड़ था। लेकिन मेरे को एक गोल्डन एप्पल मिल चुका था। तो उसके बाद मैंने एक बड़ा सा टावर बनाया और मेरे को आगे एक पिलेजर टावर मिल चुका है, लेकिन मेरे को पिलेजर टावर नहीं चाहिए, मेरे को एक विलेज चाहिए। उधर मेरा पूरी तरीके से एक्सप्लोर कर रहा था और मेरे को दूर एक विलेज मिल चुका है, तो मैं जल्दी से जल्दी उस तरफ भागने लग गया। तो पूरे के पूरे तीन दिन भागने के बाद मेरे को फाइनली एक डेजर्ट विलेज जो मिल चुका है। तो उधर मैंने पूरा एक्सप्लोर किया। उसके बाद मेरे पास जितने भी शुगर कैन थे उन सारे शुगर कैन को मैंने प्लांट कर दिया ताकि एन्चेंटमेंट टेबल के लिए। तो डे सिक्स का रात मैंने उधर ही सो गया। तो डे सेवन जो है स्टार्ट हो चुका, तो उधर मैंने फिर से एक्सप्लोर करना स्टार्ट कर दिया और उधर जितने भी हे बेल्स थे उन सारे को मैंने कलेक्ट कर दिया और मेरे पास जितने भी वीट है उन सारे को मैंने बेच दिया ताकि मेरे को एमरल्ड्स मिल सके। लकीली उस विलेज में एक लाइब्रेरियन भी था, तो उसके पास लगभग नाइन बुक शेल्फ थे, तो उन सारे बुक शेल्फ को मैंने लूटा। तो उनमें से एक विलेजर को मैंने आर्मरर बनाया और उससे मैंने ट्रेड किया और मेरे पास जितने भी कोल है उन सारे को उसे बेचा, लेकिन मेरे पास बहुत ही कम कोल था। उसके बाद मैं कोल माइन करने के लिए निकल गया। तो माइन करते करते मेरे को डायमंड्स भी मिल चुके थे, तो मैं जल्दी से जल्दी उन डायमंड्स को माइन कर लिया। उसके बाद थोड़ा सा ही माइन करने के बाद मेरे को एमेथिस्ट शार्ट्स जो है मिल चुका था, जो स्पाई ग्लास बनाने में हमारा काम आ जाएगा, तो मैं उसको भी कलेक्ट कर दिया। तो डे एट मेरे पास जितने भी कोल है उन सारे को मैंने उस आर्मरर को बेच दिया ताकि उसका लेवल जो है बढ़ाने के लिए। तो लेवल बढ़ाने के लिए मेरे को उसके पैंट्स खरीदना पड़ा, जो बहुत ही ज़्यादा एमरल्ड्स मेरा खा चुका था। लेकिन वो जो आर्मरर है वो आयरन से ट्रेड नहीं कर रहा था, लो लावा बकेट से ट्रेड कर रहा था। तो मैं फिर से माइन करना निकल गया। तो माइन करते करते मेरे को फिर से डायमंड्स जो मिल चुके थे, लेकिन इस बार दो ही डायमंड्स मिला था। तो मैं फिर से कोल माइन करने के लिए लग गया।
तो मेरा जो किस्मत है वो बहुत ही अच्छा था, तो मेरे को फिर से जो है डायमंड्स मिल चुके थे। इस बार मेरे को पूरे के पूरे छः डायमंड्स मिले थे। उसके बाद मैंने उधर से बहुत ज़्यादा लावा बकेट्स कलेक्ट कर लिया ताकि उसको बेचने के लिए। तो मेरे पास जितने भी बकेट्स थे उन सारे बकेट्स को मैंने उस आर्मरर को बेचा और पूरे के पूरे उसको एक्सपेक्ट लेवल पर कर दिया। तो उसके बाद मैंने उसके पास से बूट्स और चेस्ट प्लेट खरीद लिया और बाकी खरीदने के लिए मेरे पास एमरल्ड्स नहीं थे। तो डे टेन के एंड तक मेरे पास एक डायमंड का चेस्ट प्लेट और डायमंड का बूट्स मेरे पास आ चुका था और वो भी एन्चेंटेड वाला आ चुका था। तो डे टेन की रात में फिर से माइन करने के लिए निकल गया। तो अचानक से उधर मेरे को कुछ क्रीपर दिखे, तो मैं लावा के और चल गया था। जो वाटर फ्लो है वो मेरे को पीछे बेच रहा था, जो पीछे लावा था और आगे दो पूरे के पूरे दो क्रीपर थे और स्केलेटन भी थे। तो मेरे पास शील्ड था, मैं जैसे तैसे उधर बच गया और दोनों क्रीपर ब्लास्ट हो गया और स्केलेटन जो है मर चुका था। तो उसके बाद मैंने फिर से उधर देखा, उधर और भी कुछ मॉब्स आ रहे क्या, तो मैंने पूरे पूरे उधर देखा और उसके बाद मैंने डायमंड्स माइन करना स्टार्ट कर दिया। तो उस केव को एक्सप्लोर करते करते मेरे को फिर से डायमंड्स जो मिल चुके थे, लेकिन इस बार मैंने पूरा एक्सप्लोर किया ताकि फिर से जो क्रीपर ब्लास्ट ना हो जाए। तो उसके बाद मैंने एक्सप्लोर करने के बाद फिर से डायमंड्स माइन कर दिया। तो माइन करने के बाद मेरे पास पूरे के पूरे 27 डायमंड्स हो चुके थे। तो मैंने एक नया पिकेक्स बनाया और नया स्वॉर्ड भी, एक नया स्वॉर्ड बना लिया और एक नया शवल और एक नया हो भी मैंने बना लिया था। जितने भी डायमंड टूल्स मैं बना सकता था उन सारे डायमंड टूल्स मैंने बना लिया था। और भी मेरे पास 18 डायमंड्स जो बच चुके थे। तो अभी मैं डायमंड का लेगिंग्स और डायमंड का हेलमेट बना सकता था, लेकिन मैंने बनाया नहीं क्योंकि मेरे को एन्चेंटेड वाला चाहिए था जो उस विलेजर दे रहा था मेरे को। तो इसीलिए मैं लावा बकेट्स कलेक्ट कर लिया। और मैं जब बाहर आ रहा था तब पूरे पूरे रात हो रहा है, तो मैं जल्दी से जाकर सो गया। तो अगले दिन मेरे पास जितने भी लावा बकेट्स थे उन सारे उसको मैंने बेचा और एमरल्ड्स कमाया। और मेरे पास कुछ ही एमरल्ड्स का कमी रह गया था, तो मैं फिर से बकेट्स बनाया और उसके बाद लावा कलेक्ट कर लिया। और मेरे पास जितने भी लावा बकेट्स थे उन सारे को मैंने उस विलेजर को बेचा। तो डे ट्वेल्व के एंड में मेरे पास पूरे के पूरे एन्चेंटेड डायमंड आर्मर आ चुका था और मेरे पास डायमंड के टूल्स भी थे और भी मेरे पास 18 डायमंड्स अभी भी बचे थे। और उसके बाद मैं शुगर कैन कलेक्ट कर रहा था ताकि वो एन्चेंटमेंट टेबल बनाने के लिए। तो डे ट्वेल्व की रात मैं फिर से माइन करने के लिए निकल गया, लेकिन इस बार मेरे को डायमंड्स नहीं मिले थे, तो मैंने ऑब्सीडियन कलेक्ट कर लिया ताकि एन्चेंटमेंट टेबल बनाने के लिए। तो डे थर्टीन में एक विलेजर को लाइब्रेरियन बनाया ताकि मेरे को मेंडिंग बुक मिल सके। तो बहुत ही ज़्यादा लैंगटन को तोड़ने के बाद ये फिर भी मेंडिंग बुक देने से इनकार कर रहा था। तो मेरे को लगा डायमंड आर्मर मिलना आसान है, लेकिन ये मेंडिंग बुक मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। ये बहुत ही ज़्यादा पूरे के पूरे दिन निकल गया, लेकिन ये फिर भी मेंडिंग बुक देने से इनकार कर रहा था। तो मेरे को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आया उस विलेजर से। तो मैं फिर से डे थर्टीन की रात में माइन करने के लिए निकल गया। तो मैं फिर से मेंडिंग बुक लेने के लिए इस लैंगटन को तोड़ते गया, लेकिन ये विलेजर बिल्कुल भी मान ही नहीं रहा, मेरे को मेंडिंग बुक दे ही नहीं रहा है। तो मैं वेपन स्मिथ को लेवल अप कर रहा था, तो वो आयरन भी ले रहा था। तो मेरे पास जितने भी आयरन थे उन सारे आयरन को मैंने उस वेपन स्मिथ को बेच दिया।
और उसके बाद मैंने एक स्पाई ग्लास बनाया ताकि मेरे को दूर का जो भी है वो सब कुछ दिख सके। तो बहुत ही ज़्यादा लैंगटन को तोड़ने के बाद ये वाला विलेजर जो फाइनली मेरे को शार्पनेस फाइव दे रहा था, वो भी थर्टी एमरल्ड्स में। लेकिन मेरे पास अभी उतना एमरल्ड्स नहीं थे ताकि मैं इस बुक को ख़रीद सकूं। उसके बाद मैंने कुछ बेड्स बनाया और उधर जितने भी घर है उधर एक एक्स्ट्रा बेड रख दिया ताकि जितने भी विलेजर्स है ये बढ़ जाए और उनको मैं लाइब्रेरियंस बना सकूं। और उसके बाद मेरे पास कुछ वुड का कमी रह गया था तो मैं वुड कलेक्ट करना निकल गया। तो उसके बाद मेरे पास फिर से जितना भी आयरन था उन सारे आयरन को मैंने उस वेपन स्मिथ को भेजा, तो वो पूरे के पूरे एक्सपेक्ट लेवल पर पहुंच गया और मेरे को शार्पनेस टू वाला स्वॉर्ड दे रहा था और फॉर्च्यून वन अनब्रेकिंग थ्री वाला एक्स भी दे रहा था, लेकिन मेरे पास उतना एमरल्ड्स नहीं थे खरीदने के लिए। तो फाइनली डे फिफ्टीन तक मेरे पास पूरे के पूरे थर्टी लेवल का एन्चेंटेड टेबल आ चुका था। तो उसके बाद मैंने अपने पिकेक्स, एक नया पिकेक्स बनाया और उसको एन्चेंटेड किया और उसमें सिर्फ और सिर्फ एफिशिएंसी फोर ही मिला था। तो उसके बाद मैंने अपने स्वॉर्ड को भी एन्चेंटमेंट किया, लेकिन उसमें बैन ऑफ आर्थरबर्ड्स मिल गया जो मेरे को नहीं चाहिए थी। तो मैं फिर से अपना जो पिकेक्स है उसको भी एन्चेंटमेंट किया, उसमें लगभग अच्छा खासा मेरे को एन्चेंटमेंट जो है मिल चुका था, जिसमें अनब्रेकिंग थ्री और फॉर्च्यून थ्री और एफिशिएंसी फोर मिल चुका था। और बाकी एन्चेंटमेंट करने के लिए मेरे पास उतना लेवल्स नहीं था। उसके बाद मैंने थोड़ा सा ब्रेड उन लोगों को दिया था ताकि उन लोगों का ताकत जो बढ़ जाए। तो डे फिफ्टीन की रात मैं फिर से माइन करने के लिए निकल गया। तो कोल माइन करते करते मेरे को फिर से डायमंड्स मिल चुके थे। इस बार मेरे पास फॉर्च्यून टू का पिकेक्स था तो मेरे को लगभग नाइन डायमंड्स मिल चुके थे। उसके बाद मेरे पास तीस लेवल हो चुके थे, तो मैंने एक नया डायमंड स्वॉर्ड बनाया और उसके बाद अच्छा खासा एन्चेंटमेंट्स भी मिल चुके थे। स्माइट फोर, अनब्रेकिंग थ्री और लूटिंग थ्री भी एन्चेंटमेंट मेरे को मिल चुका था। उसके बाद मैंने विलेजेस से ट्रेड किया ताकि तीस लेवल हो सके। इस पर मैंने फिर से डायमंड पिकेक्स बनाया ताकि मेरे को फॉर्च्यून थ्री का पिकेक्स मिल सके, लेकिन फिर से मेरे को एफिशिएंसी फोर और सिल्क टच ही मिला था। तो डे सिक्सटीन के एंड तक मेरे पास अच्छा खासा एन्चेंटेड आर्मर और मेरे पास कुछ एन्चेंटेड टूल्स भी आ चुके थे। तो डे सिक्सटीन की रात मैं फिर से माइन करने के लिए निकल गया। तो डे सेवनटीन जो है शुरू हो चुका था, तो मैं फिर से मेंडिंग बुक इससे लेने के लिए ट्राई कर रहा था, लेकिन ये फिर से मान ही नहीं रहा था। लगभग तीन दिन तक मैं इस लैंगटन को तोड़ते गया। उसके बाद फाइनली ये मेरे को मेंडिंग बुक दे रहा था, वो भी सिक्सटीन एमरल्ड्स में। तो मैं जल्दी से जल्दी गया, अपना एमरल्ड्स लिया। उसके बाद मैंने उससे मेंडिंग बुक ले लिया ताकि वो चेंज ना कर सके। तो फिर से मैंने एक नया पिकेक्स बनाया और उसको भी एन्चेंटमेंट किया, लेकिन इसमें भी मेरे को फॉर्च्यून थ्री नहीं मिला था, इसमें भी सिल्क टच और एफिशिएंसी फोर ही मिला था। तो मैं फिर से एक लैंगटन बनाया और एक विलेजर को लाइब्रेरियन बनाया ताकि मेरे को अनब्रेकिंग थ्री भी मिल जाए। तो बहुत ही ज़्यादा लैंगटन को तोड़ने के बाद ये मेरे को काम की चीज़ दे रहा था जो फॉर्च्यून टू दे रहा था। मेरे पिकेक्स के फॉर्च्यून टू ही था, तो मैं इसीलिए इसके पास से फॉर्च्यून टू ले लिया था। तो उसके बाद मैंने अपने पिकेक्स को फॉर्च्यून थ्री कर दिया।
मेरे पास मेंडिंग बुक भी था तो मैंने इस पिकेक्स को लगा दिया मेंडिंग बुक भी। उसके बाद मैंने फिर से और एक लैंगटन को बनाया और और एक विलेजर को लाइब्रेरियन बनाया ताकि मेरे को और कुछ अच्छा चीज़ मिल जाए। लेकिन वो स्माइट फाइव दे रहा था जो काफ़ी ज़्यादा कम एमरेल्ड्स में दे रहा था, लेकिन मेरे स्वॉर्ड में स्माइट फोर था तो मैं इसीलिए उसके पास से स्माइट फाइव नहीं लिया था क्योंकि मेरे को अनब्रेकिंग थ्री चाहिए थी। उसके बाद मैंने अपने पिकेक्स को रिपेयर करने के लिए सोचा और मेरे पास एफिशिएंसी फोर वाला पिकेक्स पहले से ही था तो मैं इन दोनों को कंबाइंड कर लिया और पूरे के पूरे दस लेवल ले रहा था, लेकिन फुल्ली एंजेंटेड वाला पिकेक्स मेरे को मिल चुका था। तो ये नया वाला पिकेक्स लेकर मैं फिर से माइनिंग करने के लिए निकल गया। तो माइन करते करते मेरे को डायमंड्स मिल चुके थे। इस बार मेरे पास फॉर्च्यून थ्री का पिकेक्स था, लगभग मेरे को फोर्टीन डायमंड्स मिल चुके थे। उसके बाद मैं फिर से माइन करने के लिए लग गया। तो माइन करते करते मेरे को एक केव मिला था और उधर मेरे को एक डायमंड और भी मिल चुका था, तो मैंने उसका तोड़ा, लेकिन एक ही डायमंड और था, तो मेरे को लगभग तीन डायमंड इससे मिल चुके थे। उसके बाद मेरे पास जितने भी आयरन था उन सारे आयरन को मैंने स्मेल्ट करने के लिए लगा दिया। उसके बाद मेरे पास जितना भी कोल था उन सारे कोल को मैंने उस वेपन स्मिथ को बेचा और उसके बाद मैं फिर से लैंगटन तोड़ने में लग गया ताकि मेरे को अनब्रेकिंग थ्री बुक मिल जाए। तो पूरा दिन बुक तोड़ते तोड़ते रहने के बाद फाइनली ये मेरे को अनब्रेकिंग थ्री वाला बुक दे रहा था, वो भी सिक्सटीन एमरल्ड्स में। उसके बाद मैंने फिर से और एक लैंगटन बनाया ताकि मेरे को प्रोटेक्शन फोर की किताब मिल जाए। इस बार मेरा किस्मत कुछ ज़्यादा ही अच्छा था, ये मेरे को ट्वेंटी सेवन एमरल्ड्स में थ्रोन थ्री का बुक दे रहा था। उसके बाद मैं अपना जितने भी कोल था उन सारे कोल को मैंने इस वेपन स्मिथ को बेचा। तो मेरे पास लेदर की कमी पड़ गई थी तो मैंने गाय माता को चारा खिलाया। उसके बाद मैं उधर ही सो गया था। तो डे ट्वेंटी थ्री की स्टार्ट हो चुका है। तो मैं लैंगटन तोड़ने में लग गया ताकि मेरे को प्रोडक्शन फोर मिल जाए, लेकिन ये मेरे को दस एमरल्ड्स में मेंडिंग बुक दे रहा था, तो इसे मैं मना नहीं कर पाया था, तो मैंने इससे मेंडिंग बुक ले लिया था। उसके बाद मैं फिर से और एक लैंगटन को बनाया और मेरे को दस एमरल्ड्स में थ्रोन थ्री दे रहा था, तो जो दूसरा वाला है वो ट्वेंटी सेवन एमरल्ड्स में दे रहा था, तो मैंने इससे जल्दी से जल्दी थ्रोन थ्री का बुक खरीद लिया ताकि वो चेंज ना कर सके। उसके पास से मैंने लगभग तीन किताब खरीद लिए थे थ्रोन थ्री वाला, लेकिन उसके बाद से मेरे पास किताब नहीं थे। तो उसके बाद मैंने अपने आर्मर को थ्रोन थ्री लगाने के लिए सोचा, लेकिन उसके लिए लगभग ट्वेल्व लेवल्स चाहिए थी, तो फिर मैंने नहीं लगाया। उसके बाद एक नया दिन का शुरुआत हुआ था, तो मैंने ऐसा कुछ सपने भी, भी नहीं सोचा। उधर दो क्रीपर मेरे लिए वेट कर रहे थे ब्लास्ट होने के लिए। लगभग मैं उससे भिड़ने ही वाला था, लेकिन मैंने बच गया। लेकिन मेरे दिमाग में ऐसा कुछ सोचा, मेरे पास इतना बढ़िया आर्मर है, तो मैंने उससे पंगा लिया। तो लेकर क्या हुआ, <laughs> पूरे के पूरे मतलब गेम ही ओवर हो चुका था। जो क्रीपर है वो पूरे के पूरे मेरे को ब्लास्ट कर दिया था, मतलब मेरा मर ही गया था। मेरे पास डायमंड आर्मर था, वो भी एन्चेंटेड, इतना अच्छा टूल्स था, लेकिन फिर भी मैंने एक क्रीपर का सामना नहीं कर पाया था। वो पूरे के पूरे मेरे को मार दिया, गेम ओवर हो चुका था। अभी मैं कुछ भी नहीं कर सकता था।
तो डे 24 जो हमारे लिए बहुत ही अनलक्की वाला डे था, इसमें हम मर चुके थे। मैंने मज़े मज़े में क्रीपर से भिड़ गया और वो क्रीपर पूरे के पूरे ब्लास्ट हो गया और हमारा जो वर्ल्ड है डिलीट करने के लिए बता रहा, अभी मैं कुछ भी नहीं कर सकता था। तो दोस्तों आपने ऐसा कैसे सोच लिया ये क्रीपर मेरे को मार सकता है? मैंने अपना जो वर्ल्ड है ऑलरेडी सेव कर कर रखा था। तो ये क्या हुआ ना, ये सिर्फ एक मजाक था, मैंने जानबूझकर ही उस क्रीपर से भिड़ गया था ताकि एक छोटा सा मजाक क्रिएट कर सके। तो आपको एक मजाक कैसा लगा मेरे को नीचे कमेंट कर कर बताओ। ये पूरे के पूरे विलेजेस मेरे मुँह ही ढक दे रहा है तो मैं ही पीछे हो जाता हूँ। तो आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट कर कर बताओ, और ये 24 डेज़ का ये आप लोगों को कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट कर कर ज़रूर बताओ। और आप इस चैनल में नया हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखना। और इसके बाद बाकी दिनों का भी वीडियो आने वाला है, तो इस वीडियो में आप लोग अपना सपोर्ट दिखाएं ताकि मैं वो वाला वीडियो बहुत ही जल्दी लेकर आ सकूं। अगर आपको पसंद आए तो कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। तो पूरे के पूरे 20 घंटे लग गए थे ये वाला वीडियो मेरे को बनाने में, मैं मजाक नहीं कर रहा, एकदम सच्ची बोल रहा हूँ। पूरे के पूरे 20 घंटे लग गए थे ये वाला वीडियो मेरे को बनाने में। तो आप लोगों को कैसा लगा मेरे को ज़रूर नीचे कमेंट कर कर बताओ। तो आज का वीडियो में बस इतना ही, तो मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखेगा, अलविदा।
Like a Hellcat.